हेलो एवरीवन, मैं Amit Gautam, resonance PCCP Hindi and Sanskrit faculty, और आज हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर class 10th course ए का और बहुत ही बेहतरीन चैप्टर जो कि व्याकरण से संबंधित है, और उसका हेडिंग हम आज देखेंगे पद परिचय। बहुत ही बढ़िया चैप्टर व्याकरण शास्त्र के अंदर, जहां कोर्स ए के अंदर इस चैप्टर को डाला हुआ है, पद परिचय। जैसा कि अगर मैं इस टॉपिक की बात करूं तो लगभग बोर्ड एग्जामिनेशन के अंदर 4 अंकों से लेकर के 5 अंक के प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे। कितने अंक के प्रश्न? 4 अंकों से लेकर के 5 अंक के प्रश्न। और व्याकरण के अंदर स्पेशली पिछले सिलेबस का, पिछले अगर हम, आ, ब्लूप्रिंट इस पेपर का देखें, उसके अकॉर्डिंग एमसीक्यू क्वेश्चंस जो हैं वो इस टॉपिक से पूछे जा सकते हैं, क्योंकि लास्ट ईयर भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो हैं वो इस पार्ट से संबंधित पूछे गए थे। जैसे आपको 6 प्रश्न दे देगा, 6 में से 5 करने हैं, या 5 प्रश्न दे देगा, 5 में से 4 प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। तो हम एमसीक्यू प्रश्न हो चाहे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हो, हम दोनों ही तरह से इस चैप्टर के प्रश्नों को हम देखने की कोशिश करेंगे कि क्या है पद परिचय। कि जिस तरह से एक मनुष्य जब अपने से किसी दूसरे इंसानों को अपना इंट्रोडक्शन देता है कि नाम क्या है, फादर का नाम क्या है, मदर का नाम क्या है, कौन सी क्लास आपने पढ़ी है या कौन सी शिक्षा आपने हासिल की है, आपका पता क्या है, क्या आपकी क्वालिफिकेशन के साथ आपका एक्सपीरियंस क्या है, कौन-कौन सी लैंग्वेज आप जानते हो, तो उस तरह से ही एक-एक शब्द का इंट्रोडक्शन देना, एक-एक वर्ड के बारे में समझाना, वो हमारा पद परिचय कहलाता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि पद परिचय का अर्थ क्या होता है। पद परिचय का अर्थ एवं परिभाषा, कि पद परिचय का अर्थ और परिभाषा क्या-क्या है। पद परिचय के अर्थ और परिभाषा में हम देखेंगे कि जब एक सार्थक वाक्य को, जब एक सार्थक वाक्य को बनाने के लिए, जब एक सार्थक वाक्य को बनाने के लिए कई सार्थक शब्दों का प्रयोग होता है, कई सार्थक शब्दों का प्रयोग होता है तो व्याकरण के अनुसार व्याकरण के अनुसार उसकी भाषा में, व्याकरण के अनुसार उसकी भाषा में प्रयुक्त होने वाले प्रयुक्त होने वाले उन्हीं शब्दों को, प्रयुक्त होने वाले उन्हीं शब्दों को पद के नाम से पद के नाम से जाना जाता है। कि जब एक वाक्य को बनाने के लिए उसमें कई प्रकार के शब्दों का प्रयोग होगा, जैसे अमित सर पढ़ा रहे हैं तो इसमें अमित सर का प्रयोग हुआ, पढ़ा रहे हैं शब्द का प्रयोग हुआ, तो ऐसे कई सार्थक शब्दों का जब प्रयोग हुआ तो व्याकरण के अनुसार उसकी भाषा के अंदर उन्हीं प्रयुक्त होने वाले शब्दों को हम पद के नाम से जानेंगे। अर्थात उन शब्दों को शब्द नहीं कहकर हम पद का नाम देंगे। इसीलिए आगे देखिए, इसीलिए उन्हीं पदों का, उन्हीं पदों का विस्तार पूर्वक, उन्हीं पदों का विस्तार पूर्वक व्याकरणात्मक परिचय देना, व्याकरणात्मक परिचय देना ही पद परिचय के नाम से जाना जाता है। पद परिचय के नाम से जाना जाता है। जैसे एक वाक्य हम अपने सामने लिख रहे हैं, एक वाक्य का अगर हम प्रयोग करें, राम जयपुर जा रहा है, कि राम जयपुर जा रहा है, तो इसके अंदर ये पहला शब्द हुआ, ये दूसरा शब्द हुआ और ये तीसरा शब्द हुआ। तो यहां पर प्रयुक्त होने वाले जितने भी शब्द हैं, सबसे पहले तो उनको पद कहा जाएगा और उन्हीं पदों का विस्तार पूर्वक वर्णन करना, विस्तार पूर्वक परिचय देना, उनको इंट्रोड्यूस करना, वही हमारा पद परिचय कहलाएगा। अब राम जयपुर जा रहा है, अगर इसमें हम बात करें राम जयपुर जा रहा है, तो ये जो राम शब्द है, इस राम शब्द के मालूम पड़ा कि एक तो ये संज्ञा से संबंधित हुआ, क्योंकि किसी व्यक्ति का नाम है और व्यक्ति विशेष का नाम जो है वो संज्ञा के अंदर आता है। और संज्ञा भी कौन सी हुई? ये आपकी व्यक्तिवाचक संज्ञा हुई, ये हमारी व्यक्तिवाचक संज्ञा हुई। इसी प्रकार से दूसरा इसमें कर्ता कारक है, क्योंकि ये इस कारक का कर्ता है, तो दूसरा पॉइंट क्या हुआ कि ये कारक कौन सा है? कर्ता कारक है। तीसरे नंबर पे हम लिख सकते हैं कि राम ये किसी एक व्यक्ति यानी पुरुष का नाम है, तो इसका मतलब ये पुल्लिंग में हुआ, तो हमने इसके लिंग के बारे में बताया।
इसके बाद राम एक वचन में है तो यहाँ पर हमने एक वचन लिखा। तो इस तरह से जो हमने पहले शब्द को इंट्रोड्यूस किया कि भाई ये संज्ञा है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ये कर्ता कारक है, क्योंकि ये राम जो है वो जाने का काम कर रहा है, ये इस वाक्य का सब्जेक्ट हुआ। दूसरी चीज, तीसरे नंबर पे हमने लिखा कि राम किसी व्यक्ति का नाम है, पुल्लिंग में आता है तो हमने पुल्लिंग को लिबरेट किया, एक वचन में इसलिए हमने एक वचन लिखा। तो हमने प्रत्येक शब्द को यहाँ पर देखना है। इसी प्रकार से दूसरे नंबर पर अगर हम जयपुर की बात करें तो जयपुर जो है ये स्थान का नाम है और हमने संज्ञा की परिभाषा पढ़ी है कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम का बोध कराने वाले शब्दों को संज्ञा कहा जाता है। तो जयपुर भी क्या हुआ, ये भी हमारी संज्ञा हुई। संज्ञा होने के साथ साथ ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हुई। वापस ये इस वाक्य का कर्ता नहीं होकर के क्या है, कर्म है, क्योंकि ये जहाँ जा रहा, जाना पड़ रहा है तो ये कर्म कारक हुआ। इसके बाद दूसरे नंबर, तीसरे नंबर कह सकते हैं कि जयपुर क्या हुआ, ये एक वचन में है, क्योंकि जयपुर एक ही स्थान के अंदर आता है। इसके बाद आया आपका पुल्लिंग। तीसरे नंबर पर जा रहा है, ये इस वाक्य की क्रिया हुई, तो इसको भी हम कहेंगे कि ये इस वाक्य की अकर्मक क्रिया हुई, एक वचन में है, पुल्लिंग में है। तो इस तरह से एक एक पद को इंट्रोड्यूस करना, एक एक पद का इंट्रोडक्शन देना, यही हमारा पद परिचय कहलाता है। तो हमारे उस वाक्य के अंदर, हमारे प्रश्न पत्र के अंदर जो भी वाक्य आए, जैसे मान लीजिए यही वाक्य अगर आता है कि राम जयपुर जा रहा है, इसमें अंडरलाइन कर देगा कि राम शब्द के अंदर सही पद परिचय क्या है, तो सही ऑप्शन उसके अंदर हमें चुनना है कि अगर चारों में आते हैं तो निश्चित तौर पर इनमें से जो सही ऑप्शन आ रहा है उसको हम सही करके लिख देंगे। तो पद परिचय मतलब एक एक पद के बारे में पूरे विस्तार पूर्वक इंट्रोडक्शन देना, it means वो हमारा पद परिचय कहलाता है। ठीक है, इसके बाद है पद परिचय के मुख्य कारक, कि जिस वजह से हम पद परिचय को इलेबोरेट कर सकते हैं उसके कुछ मुख्य कारक हैं। जैसे हमने पद परिचय पढ़ने से पहले हमें ज्ञात होना चाहिए पदबंध के बारे में।
कि अगर व्यक्ति को पदबंध का ज्ञान है तो निश्चित तौर पर उसको पद परिचय बड़ी आसानी से आ जाएगा कि एक पद का अनेक पदों के साथ जब बंधन होता है तो एक वाक्य का निर्माण होगा और उसकी डेफिनेटली कोई ना कोई अभिव्यक्ति होगी, तो उसको ही ढंग से विस्तार पूर्वक उसको इंट्रोड्यूस करना, इट मीन्स वो हमारा पद परिचय कहलाएगा। तो इसमें पदबंध के पांच प्रकार तो इसके ही घटक, इसके ही कारक में आते हैं। जैसे संज्ञा की संज्ञा के बारे में हमें इसमें डिस्कशन करना होगा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, अव्यय पद, क्रिया, संबंध बोधक और आठवें नंबर पे है समुच्चय बोधक। तो इस तरह से हम जो पद परिचय के अंदर जिन जिन चीजों का समावेश करते हैं, जिन जिन चीजों का हम ज्ञान करवाते हैं, संज्ञा के बारे में अगर कोई वर्ड जो है संज्ञा से रिप्रेजेंट हुआ, संज्ञा को डिफाइन कर रहा है तो उसके बारे में दिखाना, सर्वनाम से संबंधित अगर है तो उसके बारे में बताना, विशेषण है तो विशेषण के बारे में बताना, क्रिया विशेषण का प्रयोग किया हुआ है तो क्रिया विशेषण का प्रयोग करना, अव्यय पद या क्रिया का प्रयोग किया हुआ है तो इनका प्रयोग करना, संबंध या समुच्चय बोधक। तो इन आठ आधारों पर पद परिचय के किसी भी बिंदु को हम पकड़ करके उसका पद परिचय दे सकते हैं। तो आज के लेक्चर में हमने जाना कि पद परिचय होता क्या है, किस तरह से पदों का परिचय दिया जाता है, क्या इसका अर्थ होगा और पद परिचय देने के लिए किन किन चीजों के बारे में हमें ध्यान रखने की आवश्यकता है। अगले क्लास के अंदर हम एक एक करके इन सब तत्वों के बारे में, मुख्य कारकों के बारे में अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।